अस्सलाम वालेकुम, welcome to top Kuwait news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की कुवैत की ताज़ा तरीन अहम खबरों के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। कुवैत की अहम खबरों को शामिल करेंगे। इंडियन अफराद के हवाले से खबर आई है, दुबई में फंसे लोगों के हवाले से खबर को शामिल करेंगे और कुवैत की जानिब से गैर मुल्कियों के लिए एक और झटका दिया जाएगा जिस पर अमल जल्द ही शुरू कर दिया जाएगा। और फ़्लाइट्स के हवाले से भी खबर को शामिल करेंगे और डोमेस्टिक वर्कर के हवाले से भी अपडेट को शामिल करेंगे। इसके अलावा कुवैत के कौमी दिनों की छुट्टियों में मौसम सर्द रहने का इम्कान, इसके हवाले से जो खबर है वो आप लोगों के साथ शेयर की जाएगी। तो इसलिए हमेशा की तरह आप सबसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखिएगा और वीडियो को आगे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि वो भी कुवैत के हालात और वाक़यात से बाखबर रह सकें। और अगर आप में से हमारे चैनल पर कोई न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए। और अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक लाजमी कीजिएगा। तो चलिए टाइम को वेस्ट किए बगैर शुरू करते हैं आज की कुवैत की अहम तरीन खबरों का सिलसिला। आज की सबसे पहली खबर ये है कि वन लाख थर्टी फोर थाउजेंड लोगों ने कुवैत छोड़ दिया है जब से लॉकडाउन लगा उस वक्त से लेकर दो हज़ार बीस के आखिर तक, जिनमें सिक्सटी नाइन थाउजेंड इंडियन अफराद शामिल हैं जिन्होंने कुवैत को छोड़ दिया है। और कुवैत को खैरबाद कहने वालों में सबसे ज़्यादा इंडियन लोग ही हैं। इसके बाद मिस्र के लोगों ने दूसरे नंबर पर कुवैत को छोड़ दिया है जिसमें थर्टी थाउजेंड लोगों ने कुवैत को खैरबाद कह दिया। इसके अलावा कुवैत में जो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर है और तमाम जो डिपार्टमेंट है जिसमें मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एजुकेशन आते हैं, ये सब मिलकर आज यानी कि पीर को मिलकर ये फैसला करेंगे कि कुवैत के किन एरियाज़ में, किन इलाकों में लॉकडाउन या कर्फ्यू लगाना है और किन इलाकों में नहीं लगाना, इसके बारे में फ़ैसला लिया जाएगा आज। और हो सकता है कि किसी भी एरिए में ना लगाया जाए लॉकडाउन या कर्फ्यू, क्योंकि ये अब उन पर डिपेंड करता है। अभी सिर्फ यही खबर मिली है कि लॉकडाउन के हवाले से फ़ैसला आने वाला है आज बाईस फरवरी रात को। अब अब खबर को शामिल करते हैं दुबई में जो लोग फंसे हुए हैं, जैसा कि डोमेस्टिक वर्कर जो फंसे हुए हैं दुबई में, और अगर वो किसी भी मुल्क से आए हों और वैलिड वीज़ा वाले अगर दुबई में फंसे हुए हैं तो वो लोग कुवैत में एंटर कर सकते हैं, उनके लिए कोई मुश्किल या रोक टोक नहीं होगी। तो जो लोग खादम वीज़ा वाले हैं वो जल्दी से टिकट्स को ख़रीद लें तो वो लोग दुबई से कुवैत में एंटर कर सकते हैं खादम वीज़ा वाले। और इसके अलावा जो कुवैती हैं, अगर मेडिकल स्टाफ वाले हैं और जो भी कुवैती हैं तो वो भी दाखिल हो सकते हैं कुवैत में। तो अभी सिर्फ कुवैत की जानिब से डोमेस्टिक वर्कर के लिए सोचा गया है, बाकी अभी दूसरे वीज़ा वालों के लिए नहीं सोचा गया। और इन खादम वीज़ा वालों का सात दिन का ही क्वारंटाइन होगा होटल्स में और बाकी सात दिन होम आइसोलेशन होगा। अब बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। कुवैत में जो गैर मुल्की रहते हैं उनके टैक्स के हवाले से अब बात करते हैं।
जैसा कि कुवैत में जो गैर मुल्की अफराद रहते हैं तो वो अपने अपने पैसे भेजते हैं एक्सचेंज कंपनियों के ज़रिए या फिर बैंक्स के ज़रिए। तो अब जो बाहर के लोग पैसे भेजेंगे तो पहले एक टैक्स लागू किया जाना था जिसको उस वक्त रोक दिया गया था, लेकिन अब इस टैक्स को दोबारा से शुरू कर दिया है, जिसमें जो भी गैर मुल्की अफराद हैं और जो पैसे भेजेंगे उनमें अब टैक्स को वसूल किया जाएगा एक्सचेंज कंपनियों के ज़रिए और बैंक के थ्रू। तो अब वो जितने भी पैसे भेजेंगे उस हिसाब से टैक्स वसूल किया जाएगा और फिर ये टैक्स के पैसे सी बी के में जाएगा। और अगर ये कंपनियां और बैंक सी बी के को टैक्स नहीं देते हैं तो तीन माह छः माह तक, और अगर बाहर के गैर मुल्कियों पर टैक्स नहीं लगाएंगे तो उनको फिर दस हज़ार के डी तक का जुर्माना लगाया जाएगा, जो एक्सचेंज कंपनियां हैं या फिर जो बैंक हैं उनको। और अगर दूसरी बार भी यही गलती करते हैं तो फिर पाँच साल की कैद यानी कि जेल भी हो सकती है अगर टैक्स को नहीं लिया जाता है और आगे से टैक्स नहीं दिया जाता है। और ये जो टैक्स गैर मुल्कियों के पैसे भेजने पर लगाया जाएगा, इस पर कितना परसेंट टैक्स लगाया जाएगा अभी इस बारे में मुकम्मल ऐलान नहीं जारी किया गया है, लेकिन जल्द ही कर दिया जाएगा और इस कानून को इम्प्लीमेंट कर दिया जाएगा। अब बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। जैसा कि कुवैत ऐलान कर चुका है कि बाहर के लोग कुवैत में नहीं आ सकते हैं चाहे कुछ भी हो जाए, और ये फ़्लाइट्स को बैन करने की वजह से गैर मुल्कियों के दाखिले पर पाबंदी की वजह से तीन हज़ार के करीब लोग दुबई में फंस गए हैं, जिनमें से जहाज़ आया उनमें से पाँच लोगों को ही एंट्री हुई है। दुबई से जो लोग आए हैं उनमें सिर्फ और सिर्फ तीन लोग ही आए हैं और वो भी कुवैती लोग आए हैं। और इस फ़्लाइट में एक औरत भी आई जिसको क्वारंटाइन के लिए सात दिनों के लिए भेज दिया गया है। फिर इसके बाद सात दिनों के लिए उसका होम आइसोलेशन होगा। तो कुवैत में आने के लिए गैर मुल्की तरस रहे हैं और अब उनके पास अखराजात भी तकरीबन ना होने के बराबर हैं। चार से पाँच हज़ार के करीब लोग फंसे हुए हैं दुबई के अंदर। तो अभी फ़्लाइट के अंदर सिर्फ तीन ही लोग आए हैं, बाकी सारा का सारा जहाज़ खाली था। तो ये कुवैत की जानिब से ऐसे लोगों गैर मुल्कियों के साथ नाइंसाफ़ी की जा रही है। इन लोगों के आने से एकदम से कोरोना नहीं पकड़ लेगा। और कुवैत में सिक्सटी परसेंट कुवैती लोगों में वबाई मर्ज़ पाई गई है, जबकि फोर्टी परसेंट गैर मुल्की सामने आए हैं। अब बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब, जो कि कौमी छुट्टियों के दौरान कुवैत का मौसम सर्द होने की पेशनगोई की गई है। महकमा मौसमियात के माहिरीन ने पेशनगोई की है कि अफ्रीकी हवाओं के वस्ती अरब ख़ित्ते में दबाव के नतीजे में मुल्क में मंगल और बुध के रोज़ गरज चमक के साथ दरमियाने दर्जे की बारिश का इम्कान है। इसके अलावा रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि माहिरीन मौसमियात ने मज़ीद कहा है कि मुल्क के बेशतर इलाके ख़ुसूसन जनूबी इलाकों में बारिश होने के साथ हल्की पसंद शुमाली हवाएँ चलेंगी, जिनकी रफ्तार पंद्रह से पैंतीस किलोमीटर फ़ी घंटा होगी। उन्होंने निशानगी की है कि हफ्ते के आखिर में कौमी छुट्टियों के दौरान मौसम कुछ सर्द होगा, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत अठारह डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम दर्जा हरारत आठ डिग्री सेंटीग्रेड से कम रिकॉर्ड किया जाएगा। अब बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब, जो कि मुकम्मल कर्फ्यू के या लॉकडाउन के हवाले से आई है। कुवैत में मुतवक्का जज़वी मुकम्मल कर्फ्यू के लिए वज़ारत दाखिला की जानिब से तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं, जबकि रज़ाकारों को भी तलब कर लिया गया है। कर्फ्यू के मुतवक्का फ़ैसले से कबल वज़ीर दाखिला ने आउटलेट का मुआयना किया। सिक्योरिटी डायरेक्टर्स, पुलिस स्टेशन और वज़ारत दाखिला के सेक्रेटरी ने वज़ारत दाखिला की फ़ोर्स की तैयारियों से मुतल्लिक मुख्तलिफ शोबों में एक सर्कुलर जारी किया है। इसके अलावा गुज़श्ता रोज़ इंकशाफ किया गया कि वज़ीर दाखिला ने मुलाकात की और जुज़वी और मुकम्मल पाबंदी की सूरत में वज़ारत के इक़दामात पर तबादला ख़याल किया गया। अपने सर्कल में पाबंदी आयद करने के इम्कानात के पेश नज़र सैकड़ों के एजेंडों से ज़रूरी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने और फोर्सेस की तैयारी पर जोर दिया। वज़रा के जुज़वी कर्फ्यू से कबल तैयारियों के सिलसिले में दौरों के तनासब में वज़ीर ने बंदरगाह का मुआयना भी किया ताकि जारी फैसलों पर अमल दरामद की तैयारियों का तयन किया जा सके, जबकि उन्होंने गुज़श्ता रोज़ डायरेक्टर ऑफ सिक्योरिटी और पुलिस स्टेशन का अचानक दौरा भी किया था ताकि सिक्योरिटी के जवानों के काम करने के तरीक़ाकार और हफ्ते के आखिर में सिक्योरिटी अहलकारों की तैयारी को जांचा जा सके। तो ये थी आज की अहम तरीन खबरें कुवैत की, जो आप लोगों के साथ मुकम्मल डिटेल के साथ शेयर की गई हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपके इल्म में इजाफ़ा हुआ होगा और आज की वीडियो से आपको इन्फॉर्मेशन मिली होगी और आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ मिलती हूँ फिर मैं आप सबसे किसी लेटेस्ट अपडेट में। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और अपना सब बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you, खुदा हाफिज़ एंड thanks for watching.